आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके लिए December 2023 के एग्जाम के एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में। यानी कि काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कि जानना चाहते हैं कि उनका एग्जामिनेशन सेंटर एक बार एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के बाद चेंज हो सकता है या फिर नहीं, या फिर एक बार उन्होंने अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसको फिल कर लिया है, दूसरी बार अगर वो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हैं तो उस केस में वो ऐसा कर सकते हैं या फिर नहीं, और अगर वो ऐसा करते हैं तो उनके हॉल टिकट में चेंजेस क्या-क्या होंगे। तो आज की जो वीडियो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि December 2023 के एग्जाम्स को दे रहे हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि कोई भी नई वीडियो मेरी तरफ से आती है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये जो इस समय आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है ये इग्नू का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसी के ही लास्ट पैरा को आपको मैं दिखा रहा हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें आपके एग्जामिनेशन सेंटर चेंज के बारे में, तो आपको एग्जामिनेशन सेंटर चूज करने का मौका सिर्फ एक बार दिया जाता है, दोबारा नहीं दिया जाता। यानी कि आपको एक बार मौका मिलेगा आपका, जब आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर रहे होंगे कि आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर सोच समझकर भर दीजिए। और examination centre first come first serve के बेसिस पर जो है वो दिया जाता है। यानी कि आपका कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर में आप चाहते हैं तो वहां पर तब तक आपको वो सीट मिल सकती है जब तक कि वो फिल नहीं हो जाती। एक बार अगर ज़्यादातर अगर एक एग्जामिनेशन सेंटर में 100 सीटें हैं और वो 100 सीटें फिल हो गई, 100 स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी सिलेक्ट कर ली, तो चाहे आपने उस एग्जामिनेशन सेंटर को चूज किया भी हो फिर भी आपको कोई उसके आसपास वाला एग्जामिनेशन सेंटर दिया जाएगा, वो एग्जामिनेशन सेंटर नहीं दिया जाएगा। वही चीज यहाँ पर लिखी भी हुई है कि आपको रीजनल सेंटर और एग्जाम सेंटर कोड बिल्कुल सही तरीके से फिल करना है। आपको exam centre first come first serve के बेसिस पर मिलेगा। और साथ में ये जानकारी दी गई है कि आप अपने जितने भी एग्जाम देना चाहते हैं, चाहे वो 6 एग्जाम हो, 7 एग्जाम हो, 8 एग्जाम हो या 10 एग्जाम हो, एक बार में ही आप अपना एग्जाम का जो फॉर्म है उसको फिल कर लीजिए ताकि आपका एग्जामिनेशन सेंटर भी वही रहे जो आपका पहली बार में चूज किया हुआ है। ठीक, चाहे आपको 10 एग्जाम देने हैं लेकिन 10 के 10 एग्जाम भी आपको एक ही एग्जामिनेशन सेंटर में देने रहे, तो इसलिए जरूरी है कि एक बार में ही अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उसको फिल कर लीजिए। अगर आपने एक बार एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया, उसके बाद कुछ सब्जेक्ट के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म दूसरी बार फिल किया, तो आप ऐसा कर तो सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा हुआ कि वो एग्जामिनेशन सेंटर जो कि आपने पहली बार में चूज किया था उसमें सीटें फुल हो गई, तो फिर आपको दूसरा एग्जामिनेशन सेंटर दिया जाएगा। यही जानकारी यहाँ पर दी गई है। In please ensure that the exam form for all the courses for which exam to be written are filled in one attempt. एक अटेम्प्ट में आप फिल कर दीजिए।
As next attempt and to add the courses can result in change of exam center, non availability of sitting capacity at the same exam center. यानी कि नेक्स्ट अटेम्प्ट अगर आप उसमें करेंगे तो हो सकता है कि आपको जो EXAMINATION CENTRE है आपका वो चेंज हो जाए। तो ये जानकारी दी गई है EXAMINATION CENTRE के बारे में। एग्जामिनेशन, EXAMINATION CENTRE आपका आप एक बार ही सिलेक्ट कर सकते हैं, दूसरी बार सिलेक्ट नहीं कर सकते, दूसरी बार चूज करने का आपको मौका नहीं मिलता। साथ में एक जानकारी और है कि EXAMINATION CENTRE जो है वो आपका लास्ट मिनट में भी चेंज किया जा सकता है। जैसा कि कई बार होता है कि आप जानते हैं कि जो इग्नू के EXAMINATION CENTRE होते हैं वो कॉलेजेस होते हैं, स्कूल्स होते हैं या कुछ इंस्टीट्यूट्स होते हैं। अगर वहाँ पर किसी और तरीके की परीक्षा चल रही है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम का आ गया या फिर दूसरे कॉलेजेस का कोई एग्जाम है, किसी भी तरीके का कोई स्कूल का एग्जाम है, तो इस केस में आपका लास्ट मिनट में भी अपना EXAMINATION CENTRE जो है वो चेंज किया जा सकता है। ऐसी जानकारी आपकी जो फाइनल डेट शीट है उसको अगर आप पढ़ेंगे तो वहां पर भी दे रखी है कि लास्ट मिनट में भी अगर ऐसा सर्कमस्टांसेस आते हैं तो आपका EXAMINATION CENTRE चेंज किया जा सकता है। अगर ऐसा होगा तो आपको पहले से इसकी जानकारी दी जाएगी, दो तीन दिन पहले आपको जानकारी दी जाएगी कि इस EXAMINATION CENTRE में जितने भी स्टूडेंट थे जो कि इस सब्जेक्ट का एग्जाम दे रहे थे, अब उनको इस EXAMINATION CENTRE में जाकर अपना एग्जाम जो है वो देना है। पिछले कुछ सेशंस में ऐसा हो चुका है, तो इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।